गुड मॉर्निंग। आइए टेस्ट लगाते हैं। टेस्ट ही तो लगा रहे हैं कई दिन से आप लोग, और नंबर भी ठीक ठाक आ रहे हैं, और आशा करते हैं कुछ सुधार भी हो रहा होगा। मतलब कि पहले शुरुआत में जब आप टेस्ट लगाते थे और अब जब टेस्ट लगा रहे हैं तो कुछ तो सुधार ज़रूर हो रहा होगा। नहीं हो रहा सुधारिए, ऐसे काम नहीं चलेगा। तो चलिए टेस्ट लगाते हैं और आज कोशिश करिए आप कि कम से कम आठ से नौ के बीच में सही करें। दस क्वेश्चन है, पाँच पॉलिटी रहेंगे, बाकी पाँच में जियोग्राफी रहेगा। समझ में आ रहा है ना, जियोग्राफी मतलब भूगोल। तो चलिए टेस्ट लगाते हैं और कोशिश करिए कि आप दसों सही करिए। जिस दिन दस सही हो जाए ज़रूर लिखिए, ज़रूर क्या रोज़ लिखा करें कितना सही हो रहा है। चलिए शुरू करते हैं और ध्यान से टेस्ट लगाइए। पहला क्वेश्चन ध्यान से देखिए। क्वेश्चन है, इनमें से कौन केंद्र सरकार का पहला मतलब प्रथम विधि अधिकारी होता है? सिंपल सा क्वेश्चन, हलवा क्वेश्चन है, फिर एक नंबर देने वाला क्वेश्चन है, क्योंकि बताया गया बहुत बार आपको। बताइए इनमें से कौन केंद्र सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है? पहला विधि अधिकारी बोला जाता है। प्रधानमंत्री, महान्यायवादी, सुप्रीम कोर्ट का जज, हाई कोर्ट का जज। सोचिए, सरल है, सरल तो है ना। चलिए आंसर बता देते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन जो दूसरा है ये भारत का महान्यायवादी को भारत का प्रथम विधि अधिकारी बोलते हैं। जैसे केंद्र में महान्यायवादी वैसे राज्यों में कौन, याद है? महाधिवक्ता। जैसे महान्यायवादी वैसे महाधिवक्ता। अच्छा, महान्यायवादी किस अनुच्छेद में याद है? छिहत्तर बताया गया था आपको ना, पूरा डिटेल बताया गया था, नोट्स खोलिएगा सब मिलेगा। और वैसे ही महाधिवक्ता भी पूरा डिटेल बताया गया था, किस अनुच्छेद में? 89 का रूल याद है, प्लस करेंगे मिल जाएगा। ठीक, तो यहाँ पर ऑप्शन दूसरा सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलो भाई दूसरा देख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, भारत में रेगुलेटिंग एक्ट किस वर्ष पारित किया गया? सिंपल सा क्वेश्चन, हलवा क्वेश्चन, हलवा खाए तो हो गए आप लोग, हलवा क्वेश्चन और फ्री का नंबर देने वाला क्वेश्चन, और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्योंकि जनरली क्वेश्चन ये बहुत बार पूछा गया है। क्वेश्चन है, भारत में रेगुलेटिंग एक्ट किस वर्ष पारित किया गया? सोलह सौ बावन, सत्रह सौ अठावन, सत्रह सौ तिहत्तर, अठारह सौ इकतालीस। याद है, सिंपल सा है। चलिए आंसर बता देते हैं आपको। याद करो आप, लॉर्ड वारेन हेस्टिंग भारत के प्रथम, बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल, याद है, लॉर्ड वारेन हेस्टिंग, उनको भारत बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल बनाया गया था। और उसी समय एक एक्ट आया था सत्रह सौ तिहत्तर में, वही था रेगुलेटिंग एक्ट। रेगुलेट करने के लिए, कंपनी को रेगुलेट करने के लिए, कंपनी को अपने नियंत्रण में रखने के लिए, ताकि कंपनी तानाशाह ना हो जाए, कंपनी पर नियंत्रण स्थापित हो सके, इसलिए सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट आता है। उसके बाद ये कोशिश की गई हर बीस साल पे एक एक्ट आएगा, सत्रह सौ तिहत्तर, सत्रह सौ तिरानवे, उसके बाद अठारह सौ तेरह, अठारह सौ तैंतीस, अठारह सौ तिरालीस में आना था, सॉरी तिरपन में आया था, उसके बाद अट्ठावन में आया था, उसके बाद इकसठ में आया था, बदल गया उसके, लेकिन बीस बीस साल पहले आता था, ध्यान रखना। तो यहाँ पर ऑप्शन तीसरा सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
ध्यान रखना, इन क्वेश्चनों को हल्के मत लेना, बहुत बार पूछे गए हैं और आपको सरल इसलिए लगे होंगे, अगर याद होंगे तो मैंने आपको बताया है, नहीं तो ऐसे क्वेश्चन तो फिर दिमाग में समझ नहीं आते हैं। ध्यान रखना थोड़ा सा इन क्वेश्चनों को। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत में किस राज्य में सबसे पहले 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत की गई थी? याद है किस राज्य में सबसे पहले 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत की गई थी? केरल, पंजाब, दिल्ली, राजस्थान। सोचिए, चलिए सोच लिए होंगे आप तो हम बता देते हैं। यहाँ पर ऑप्शन डी सही है। राजस्थान में सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत की गई थी। याद होगा राजस्थान के नागौर जिले से पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 2 अक्टूबर दो उन्नीस सौ उनसठ को पहली बार पंचायती राज की शुरुआत की थी। याद है, उसके बाद आंध्र प्रदेश, उसके बाद असम में भी कई जगह शुरू हुआ था। शुरुआत राजस्थान से हुई थी, इसलिए ताकि लोगों को कहा गया कि आप अपने यहाँ पंचायतें शुरू करो, कोई शुरू ही नहीं कर रहा था, तो मजबूरी में नेहरू जी ने शुरू कर दिया, लेकिन फिर भी कोई नहीं शुरू किया। तब क्या किया गया? तिहत्तरवां संविधान संशोधन याद है आपको, उन्नीस सौ बानवे तिरानवे के तहत क्या किया गया? पंचायती राज व्यवस्था को एक संवैधानिक दर्जा दिया गया और उसमें कुछ अनिवार्य उपबंध और कुछ ऐच्छिक उपबंध प्राप्त प्रदान किए गए, याद है ना। और तब जाकर पंचायतें एकदम गठित की गई। किस अनुच्छेद में रखी गई? 243, याद है ना। 243 से जेड जी तक याद है। उसी में नगर पालिकाएं भी हैं, पंचायतें भी हैं, ठीक। और पंचायती राज की त्रिस्तरीय व्यवस्था के जो त्रिस्तरीय व्यवस्था के जो जन्मदाता माने जाते हैं कौन है? बलवंत राव मेहता साहब, ये भी आपको बताया गया था, याद होगा। अच्छा, किस समिति ने सिफारिश की थी पंचायतों को संवैधानिक दर्जा देना चाहिए? सोच के बताइए। ये चीज़ें भी आपको लिखाई गई है कि किस समिति ने सिफारिश की थी कि पंचायतों को संवैधानिक दर्जा मिलना चाहिए, अलग से संविधान में प्रावधान होना चाहिए। आपको ये कमेंट बॉक्स में बताना है क्योंकि इसको बहुत डिटेल में मैंने आपको बताया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन भी अच्छा है। भारत में उपराष्ट्रपति का निर्वाचन किसके द्वारा होता है? सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, संसद, निर्वाचन आयोग। उपराष्ट्रपति का निर्वाचन किसके द्वारा होता है? चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन तीसरा सही है, संसद। संसद के मतलब संसद में जो दो सदन होते हैं, याद होगा, लोकसभा, लोकसभा के सदस्य निर्वाचित और मनोनीत दोनों, और राज्यसभा के निर्वाचित और मनोनीत दोनों, सब मिलकर उपराष्ट्रपति के चुनाव में हिस्सा लेते हैं। और चुनाव कैसा होता है? निर्वाचन प्रणाली, एकल निर्वाचन प्रणाली और गुप्त मतदान होता है। जैसे राष्ट्रपति वैसे उपराष्ट्रपति का पद चुनाव होता है, ठीक। ध्यान रखना, राष्ट्रपति के चुनाव में संसद, लोकसभा, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य और राज्यों के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य हिस्सा लेते हैं राष्ट्रपति के चुनाव में। और उपराष्ट्रपति के चुनाव में कौन हिस्सा लेता है? लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित और मनोनीत दोनों सदस्य हिस्सा लेते हैं। राज्यों के यहाँ कोई नहीं आते हैं, राज्यों से कोई नहीं आता है, याद रहेगा ना। और दूसरी बात, राष्ट्रपति के चुनाव में मनोनीत सदस्य हिस्सा नहीं लेते, जबकि उपराष्ट्रपति के चुनाव में मनोनीत सदस्य हिस्सा लेते हैं। ये सब थोड़ा सा कंफ्यूजन वाले टॉपिक हैं, इनको ध्यान रखा करें। यहाँ पर ऑप्शन तीसरा सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
चलो भाई, आज पॉलिटी के आज के लास्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन है, भारत की संविधान सभा ने किस वर्ष राष्ट्रीय गान को स्वीकार किया था? संविधान सभा ने किस वर्ष राष्ट्रीय गान को स्वीकार किया था? अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ बावन। याद है? याद तो होगा ही, बताया गया है ये। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन तीसरा सही है। चौबीस जनवरी 1950 को संविधान सभा ने राष्ट्रगान को अपनाया था, याद है ना? आपको लिखवाया गया है, ध्यान से नोट्स देखेंगे मिल जाएगा। ऑप्शन तीसरा सही है। तो यहाँ पाँच क्वेश्चन पॉलिटिक्स कंप्लीट होते हैं। आगे के ज्योग्राफिक क्वेश्चन है, चलो उसको देखते हैं। क्वेश्चन ध्यान से देखिए, अच्छा क्वेश्चन है। 90 ईस्ट रीच कहाँ पर स्थित है? प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अंध महासागर, आर्कटिक महासागर। चलिए ऐसे बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन सोचिए सोचिए, चलिए बता देते हैं। यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। हिंद महासागर में ये जो 90 ईस्ट रीज है ना, ये एक हिंद महासागर में कटक है। कटक तो जानते हैं ना, समुद्र के अंदर ज्वालामुखी से निकला लावा जब जम के पर्वत का रूप, समुद्र के अंदर पर्वत का रूप बना लेता है तो वो कटक होता है। तो जो कटक ये हिंद महासागर में, उसका नाम है 90 ईस्ट रीच। ठीक, ध्यान रखना, हिंद महासागर में, हिंद महासागर में का जो तट है बंगाल खाड़ी और अरब सागर बनाता है। जानते हो ना, हिंद महासागर का ही कुछ हिस्सा बंगाल खाड़ी में गया हुआ है और कुछ हिस्सा अरब सागर में गया हुआ है। और ये जो बंगाल खाड़ी वाला हिस्सा है, बड़ा अच्छा शूटिंग प्लेस विकसित हो गया। वहाँ पर बंदरगाह भी हैं और शूटिंग प्लेस भी है। ढेर सारी फिल्मों की शूटिंग उधर होती है। जैसे मैं आपको एक शूटिंग दिखाता हूँ छोटी सी, तो आपको दिखा होगा यहाँ पर हिंद महासागर में शूटिंग प्लेसेस भी बहुत ज़्यादा विकसित हैं बंगाल खाड़ी के तट पर। चलिए आगे चलते हैं। ये क्वेश्चन देखिए, सस्ता क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, तकला मकान मरुस्थल किस देश में है? कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, चीन। सोचिए, सरल क्वेश्चन है, फ्री का नंबर देगा। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, चीन में है। मुख्यतः वैसे देखा जाए ना, तकला मकान मरुस्थल चीन और मंगोलिया के बॉर्डर क्षेत्र में है, मतलब मंगोलिया में भी फैला हुआ है, चीन के ऊपर मंगोलिया देश है। अगर अपना मैप खोलेंगे तो मिल जाएगा। तो चीन और मंगोलिया के, जैसे मान लो ये चीन का मैप है तो इसके ऊपर यहाँ मंगोलिया मिल जाएगा। तो ये तकला मकान मरुस्थल इधर है, तो तकला मकान मरुस्थल दोनों में फैला हुआ है। तो कभी ऑप्शन मंगोलिया सही कर लेता है, कभी चीन सही कर लेता है। तो यहाँ पर मंगोलिया ऑप्शन में है नहीं, तो ऑप्शन डी सही कर लीजिए आप, चीन में है। ध्यान रखना, बहुत बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन अच्छा है। का खनिज क्या है? खनिज क्या होते हैं? द्रव होते हैं, अकार्बनिक ठोस होते हैं, गैस होते हैं, सभी होते हैं।
सोचिए खनिज क्या होते हैं। चलिए आंसर बता देते हैं। यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। खनिज जो होते हैं एक प्रकार से अकार्बनिक ठोस होते हैं, अकार्बनिक ठोस होते हैं। ऑप्शन बी सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन ध्यान से देखें, क्वेश्चन अच्छा है। जिराफ, सिंह, सिंह, जिराफ, बाइसन जैसे जानवर किस वन में मुख्यतः पाए जाएंगे? पर्णपाती वन, घास स्थल, मरुभूमि, शंकुधारी वृक्ष, शंकुवृक्षी वन। सोचिए। चलिए आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। ये जो दिया है ना घास स्थल, ये घास स्थल में जहाँ जिराफ या फिर आ, ये जिराफ जहाँ होते हैं तो इन्हीं के शिकार के लिए तो शेर होते हैं, क्योंकि शेर, शेर को मांस चाहिए, मांस वहीं मिलेंगे जहाँ पर घास खाने वाले जानवर हों। तो घास स्थल वाले बड़े क्षेत्रों में ही सिंह भी रहते हैं जिरा शाकाहारी जानवरों को खाने के लिए। तो सिंपल सी बात है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, घास स्थलों में मुख्यतः। आज का लास्ट क्वेश्चन वो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, राष्ट्रीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? मसूरी, नई दिल्ली, नागपुर, देहरादून। बड़ा रिपीटेड क्वेश्चन है। चलिए ऐसे बताते हैं आपको, यहाँ पर ऑप्शन डी सही होगा। राष्ट्रीय वन अनुसंधान से जो क्षेत्र है वो देहरादून में है। इस बात को ध्यान रखना, ये बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है, पहली बार नहीं, ये कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है। इसको रबट डालना, कहीं नोट कर लेना, बहुत बार पूछा गया है। राष्ट्रीय वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में है। ठीक, यहाँ पर दस क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। आपने कितना सही किया ज़रूर बताइएगा, और कितना आपका सही हो रहा है और कितना आपने अटेम्प्ट किया था, कि मतलब पूरा दसों दस पर टिक लगाया था, किसी को छोड़ दिया था, इस हिसाब से बताइएगा आपका कितना सही हुआ। अगर आठ से नौ के बीच में सही हो रहा है तो आपकी तैयारी बेस्ट मानी जाएगी। और चैनल पे पहली बार है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहें।